ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। समझने ही नहीं देती ये सियासत सच्चाई क्या है। कभी चेहरा नहीं मिलता तो कभी आईना नहीं मिलता। आजकल तो वैसे भी सियासत के मायने ही बदल चुके हैं। यहाँ अब कोई उसूल, कोई सोच और फिक्र, गैरत का तसव्वुर ही धुंधला होता जा, होता नज़र आ रहा है। कोई कल तक किसी और को गाली देता नज़र आता है तो दूसरे ही लम्हे उसके पुश्तपनाही करते नज़र आता दिखाई देता है। इंसान को इसकी अनानियत, इसका तकब्बुर, इसकी हिर्स ले डूबती है। उसे लगता है कि इसका फैसला सही है क्योंकि इस फैसले के पीछे उसका अपना मुफाद छिपा हुआ रहता है। JYOTIRADITYA SCINDIA ने जो कल तक कांग्रेस पार्टी के सेक्रेटरी थे, आज भाजपा की गोद में जाकर बैठ गए। इंसान ख्वाहिशों का समंदर है, आखिर क्या नहीं मिला था इसे। इन्हें चार बार एमपी बनाया गया, दो बार मरकजी हुकूमत में वजारत, पार्टी के सेक्रेटरी का ओहदा, लेकिन सर पर ताज की जरूरत थी। महाराजा बगैर ताज के कैसे जिंदा रह सकता था। और समझ में नहीं आता कि पार्टी बदलने के बाद सोच में भी तब्दीली आना जरूरी है। दिल्ली फसाद में मरकजी किरदार निभाने वाला कपिल मिश्रा जब आम आदमी पार्टी में था तब मोदी हुकूमत और भाजपाइयों को खुलेआम गाली देता दिखाई दे रहा था। पर सब, अब सवाल यही उठता है कि क्या JYOTIRADITYA SCINDIA किस विचारधारा पे चलेंगे? ताज की चाहत में कांग्रेस हुकूमत को गिराकर भाजपा के भगवादारी सोच गई है या गांधीवादी विचारधारा से गोडसेवादी विचारधारा को कबूल करना किस हद तक सही होगा? और वहां जाने के बाद इन्हें क्या दिया जाएगा और क्या सीएम के ख्वाहिश में गोडसेवादी बनना, किस कदर आवाम के भरोसे का कत्ल करना, क्या अब यही सियासत बची हुई है? अलका लांबा ने तो JYOTIRADITYA SCINDIA को गद्दार कहते हुए कहा कि अपने मुफाद के लिए देश को तोड़ने वाली विचारधारा से समझौता करना गद्दारी है और इसे इस देश की आवाम ही सबक सिखाएगी। ऐसे कई लोग हैं जो लालच में आकर भाजपा का रास्ता इख्तियार किया हुआ है। ऐसे कई लीडर हैं जो पार्टी में बीस बीस साल है और उन्हें कुछ भी नहीं मिला, पर पार्टी में ए, पार्टी एक विचारधारा के तहत चलती है और इसी विचारधारा के तहत इस पार्टी में रहना पड़ता है। कांग्रेस एक विचारधारा की लड़ाई लड़ रही है। अंग्रेजों से हाथ मिलाने वाले और अंग्रेजों से लड़कर देश क्या देश को आज़ाद करने वाले कांग्रेस पार्टी से ही थे। लिहाजा पार्टी के कारकुनान को चाहिए कि अपना हौसला बरकरार रखे, क्योंकि पार्टी का कारकुन ही किसी को नेता बनाता है, कारकुनान ही दरअसल नेता होते हैं। JYOTIRADITYA SCINDIA ने बड़ी भूल की है कि जिसे देश की जनता कभी माफ नहीं कर सकती। वाज़ा रहे कि यही वो सिंधिया है जो मोदी और अमित शाह के खिलाफ जहर उगलता था, मोदी शाह को पाकिस्तान का एजेंट तक कहता था। आपको याद होगा कि कर्नाटक में इसी तरह का सियासी खेल खेला गया।
कुछ कांग्रेस के लीडरों ने भाजपा से हाथ मिलाया और कांग्रेस की नैया डुबो दी, क्योंकि जेडीएस कांग्रेस हुकूमत को गिराया गया और आखिर भाजपा के येडियूरप्पा वजीर आला के ओहदे पर फाइज हुए। अब इसी नहज पर मध्य प्रदेश की सियासत चलती नजर आ रही है। तकरीबन चौदह साल के बाद एमपी में कांग्रेस की हुकूमत इख्तदार पर तो आई, पर ज्योतिरादित्य नौजवान कायद थे तो तजुर्बेकार कमलनाथ थे। राहुल गांधी ने कमलनाथ की ताजपोशी की और यहीं से इंतकाम का खेल शुरू हुआ। खानदानी महाराजा बिना ताज के जिंदा रहना मुश्किल होने लगता है और नौबत यहाँ तक पहुंची गई वजीर आला बनने के लिए उसूलों की कुर्बानी देनी पड़ी। महात्मा गांधी के खेमे से गोडसे के खेमे में जाना पसंद किया गया, भाजपा की रुकनियत हासिल की और कभी भाजपा के मोदी शाह पर जहर उगलने वाले, गोडसे को देशद्रोही कहने वाले, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की बात करने वाले अब बिल्कुल बदल गए। सत्ता की लालच में इंसान किस हद तक गिरता है, इसकी यह मिसाल देश की सियासत में बार बार देखने को मिलती है। 2019 में अपने ही पर्सनल सेक्रेटरी के पी यादव से चुनाव हार गए JYOTRADITYA SCINDIA गिरोह के करीब सत्रह एम एल एज अब, अब बेंगलुरु पहुंचे हुए हैं और उनकी हिमायत में कम से कम बाईस रुकन असेंबलियों के होने के दावे चलते JYOTRADITYA SCINDIA के अलग होने से कमलनाथ सरकार का गिरना तय माना जा रहा। अगर कर्नाटक की तरह मध्य प्रदेश की हुकूमत भी गिरती है तो अब यह खेल आम हो जाएगा कि जिसमें सिर्फ फरेब धोखा ही जनता को दिया जाएगा और शायद अब देश की जनता भी ऐसे तमाशों के आदी बनती जा रही है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।